हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक नया सब्जेक्ट या नया टॉपिक ओ ओ स्टार्ट करने जा रहे हैं, दी Customs Act 1962। जैसा कि हम लोग को अच्छी तरह मालूम है, किस तरह मालूम है? अच्छी नहीं, छींक वाला अच्छी नहीं, अच्छी तरह मालूम है। We are already aware about the term custom. Custom का मतलब सर, जब हम सामान दूसरे देश से खरीदते हैं तो कस्टम ड्यूटी लगती है, जब हम सामान आउटसाइड इंडिया एक्सपोर्ट करते हैं तो कस्टम ड्यूटी लगती है। सर यानी इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के समय कस्टम ड्यूटी लगेगी। हाँ जी, जिसको हम लोग शुल्क भी कहते हैं। ये कहानी आज की नहीं है, बरसों पुरानी है, सैकड़ों पुरानी है, ये लॉ चला रहा है। सर ऐसे कैसे? पहले क्या होता था, पहले के जमाने में राजा महाराजाओं का अपना एक स्टेट होता था। यहाँ एक राजा महाराजा है तो यहाँ दूसरा राजा महाराजा है, तो एक शहर के बराबर, दस शहरों के बराबर एक राजा महाराजा का अपना एक स्टेट माना जाता था। ठीक है, अब इस स्टेट में अगर कोई बंदा आता था तो ये बड़ा सा गेट लगा रहता था, इधर बड़ा सा गेट लगा हुआ है, बंदा यहाँ से आया, यहाँ आया, अब उसको इस स्टेट में बिजनेस करना है और जाहिर सी बात है बिजनेस करने के लिए now they have to get the permission of that, और परमिशन लेनी है तो बट ऑब्वियस है अगर हमको किसी राज्य में परमिशन दे दी जाती है और बिना फ्री में तो इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो वो क्या करते थे, राजा के पास जाते थे और वहां उनको कुछ गिफ्ट देते थे। महाराज ये भेंट स्वरूप आपको ये थाल, थाल खोला तो उसमें सोने चांदी के सिक्के। तो ये बिजनेस करने का एक सिस्टम बढ़ा और ये एक अच्छा नेचर मानने, माना जाने लगा काम करने का कि ठीक है सामने वाला कुछ नहीं मांग रहा, चलो भेंट स्वरूप कुछ दे कर आते हैं। धीरे धीरे वो कस्टम कस्टम बन गया। धीरे धीरे वो चीज एक कस्टम का रूप ले ली जिसको हम कहते हैं हैबिट, हमारे रिपीट करने की आदत कस्टम में आ गई। यानी अब अगर हमें दूसरे स्टेट में कुछ बिजनेस करना है तो चलो भाई एक थाल लेकर के चलो वहां पर सोने चांदी के कुछ गिफ्ट दे देंगे। कहने का मतलब ये है।
वो कस्टम बाद में कौटिल्य ने भी जिक्र किया था शुल्क का। किसका? शुल्क का, दूसरे स्टेट से सामान आने और जाने पर। धीरे धीरे ब्रिटिश ने इसको पूरी तरह से अप्लाई कर दिया मोनार्की टू डेमोक्रेसी। ठीक है, अब आते हैं, ये तो थी छोटी मोटी कहानी की चलें, ये हम लोग सोचते हैं कस्टम लॉ नया है तो नया है, ना ना ना, ये बहुत पुराना है। कस्टम एप्लीकेबल कहाँ होता है, ये तो क्लियर हो गया कि इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पर। हर एक एक्ट का, खासकर टैक्स लॉस का, अपना एक चार्जिंग सेक्शन होता है। हर एक लॉ का अपना एक चार्जिंग सेक्शन होता है जो बताता है कि हमारे ये लॉ इन्फोर्स कब होगा, कब पैदा होगा, कब इफेक्ट में आएगा, किस तरह की चीजों के लिए ये एक्ट बना है। Basically that is your charging section. In the same way under this act section 12 is there जो इसका चार्जिंग सेक्शन बताता है। हम लोग बिल्कुल आज बिल्कुल बेसिक क्लास देख रहे हैं, सारी की सारी चीजें। नेक्स्ट सेशन तक हम लोग का बिल्कुल चैप्टर नंबर 1 बेसिक कंसेप्ट पूरा खत्म हो जाएगा। आज हम लोग को आपको कुछ डेफिनेशंस के बारे में अवेयर करना है, कुछ टर्मिनोलॉजी के बारे में अवेयर करना है, क्योंकि आप तो इसके बारे में कुछ जानते ही नहीं। बट ऑब्वियस है अगर कोई हम नया लॉ पढ़ने जा रहे हैं तो उसमें इंटरेस्ट तभी आएगा जब हमें हमारा उसका बेसिक क्लियर हो। ओके, तो अब क्या करते हैं, चार्जिंग सेक्शन की बात करते हैं। चार्जिंग सेक्शन सेक्शन 12 है जो ये बोलता है, क्या बोलता है जो आप जानते हैं सर, आप कैसे जानते हैं, ये इसके बारे में बोलता है कि customs duty shall levy. Okay, section 12 अगर आपके पास है तो ढंग से सुनेंगे। Custom duty shall be levied at such rates, उन रेट्स पर एप्लीकेबल होगी, ठीक है, as may be specified under this act, जैसा कि किस एक्ट में, इस एक्ट में नहीं, गलत फहमी में ना रहें। एक और एक्ट बनाया गया है कस्टम्स टैरिफ एक्ट। ओके, यानी हम लोग को कस्टम्स टैरिफ एक्ट भी पढ़ना है जी, इसके बारे में रेफरेंस लेना है। और इस टैरिफ एक्ट में केवल रेट्स दिए हुए हैं। क्या दिए हुए हैं? रेट्स ऑफ टैक्सेस दिए हैं। कस्टम लॉ में शामिल होता है कस्टम एक्ट, कस्टम लॉ में शामिल होता है टैरिफ एक्ट, कस्टम लॉ में शामिल होता है नोटिफिकेशन, सर्कुलर्स।
हाँ जी, trade notices, orders, clarifications, case laws, ये सब मिलकर के बनाते हैं आपका लॉ। तो अगर हम कस्टम लॉ की बात करें then do not try to go only and only with the Customs Act. Might be we have to take the reference of Customs Tariff Act, and but obvious we have to take the reference of the Customs Tariff Act. And not only the Customs Act and Customs Tariff Act, there are so many decisions which have been held under the Supreme Court or the Tribunal or the High Court. Now we have to take the reference of all those case laws for the purpose of knowing exactly the meaning of the Customs Act. पक्की बात है, हर लॉ पूरी तरह परफेक्ट नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ लूप होल्स या कुछ प्रॉब्लम्स या कुछ डाउट्स रहते हैं, उनकी क्लैरिफिकेशन आती है, उनके नोटिफिकेशंस आते हैं, उनके लिए ट्रेड नोटिसेस, उनके लिए ऑर्डर्स ही रिलीज किए जाते हैं। हाँ भाई हाँ, और साथ ही साथ कुछ ना हो पाए तो केस लॉ होगा ही होगा डिस्प्यूट के समय, तो उसके डिसीजंस, तो सब मिला करके लॉ बनता है। हम लोग यहाँ Customs Act पढ़ने के लिए नहीं बैठे, बैठे नहीं खड़े, हम लोग यहाँ Customs Act पढ़ने के लिए नहीं बैठे, बल्कि कस्टम लॉ को पढ़ने के लिए बात कर रहे हैं। यानी हमें इन सब चीजों का सहारा तो लेना ही पड़ेगा। मैं फिर बोलता हूं, अब आपको समझ में आया कि हमें कस्टम्स टैरिफ एक्ट में रेट्स ऑफ टैक्सेस पता चलेंगे। Custom duty shall be levied at the rates specified in Customs Tariff Act or the other act which was in the force. Okay, ठीक है, छोड़ दो। On goods imported into, on the goods imported into and exported outside India या exported from India. बात खत्म, बात खत्म। और ढंग से देखें तो केवल और केवल गुड्स के लिए लिखा है। किसके लिए लिखा है? गुड्स के लिए लिखा है, मतलब गुड्स के लिए लिखा है, सर्विसेज के लिए नहीं। ओके, तो गुड्स में क्या क्या आएगा सर? काहे इंपेशेंट हो रहे हैं भाई, आ रहे हैं, गुड्स का मतलब बता रहे हैं आपको ना। चलिए मैं फिर से अगर मैं आपको बोलूं Customs Act में का जो चार्जिंग सेक्शन है that is section number 12, section 12, custom duty shall be levied at the rates as may be specified where Customs Tariff Act on the goods imported into and exported from India. Okay, दूसरा, अब गुड्स का मतलब कौन से, गवर्नमेंट गुड्स और नॉन गवर्नमेंट गुड्स, इसको सेक्शन 12 सब सेक्शन 2 ने बिल्कुल क्लियर कर दिया। Goods includes Government as well as non government goods, चाहे वो गवर्नमेंट से रिलेटेड गुड्स हो चाहे नॉन गवर्नमेंट से गुड्स से रिलेटेड हो, उससे कोई लेना देना नहीं। गवर्नमेंट गुड्स हैं तो भी हम उसको उसी दृष्टि से देखेंगे, नजर से देखेंगे जैसे कि हम नॉन गवर्नमेंट गुड्स को देखते हैं। यानी government items and non government items both are to be treated equally और treated at par under this act. तो हमें तो बस उससे कोई लेना देना नहीं। अब हमारे दिमाग में केवल एक ही चीज चल रही है, चार्जिंग सेक्शन ने क्या बोला। चार्जिंग सेक्शन ने यह बोला कि custom duty shall be levied at the rates specified under customs tariff act and customs tariff act at the time on goods imported और and from exported from India. बस ना, गवर्नमेंट गुड्स और नॉन गवर्नमेंट गुड्स को इक्वली हम लोग ट्रीट करेंगे, अब कोई लड़ाई नहीं बची। लेकिन इतना कर देने से हमारे सामने कई सवाल खड़े हो गए, पता भी नहीं चला, कई सवाल दिमाग में दौड़ने लगे। सर कौन कौन से सवाल दौड़ने लगे? पहला तो ये गुड्स क्या होता है, ठीक है, ये इंपोर्ट क्या है, ये एक्सपोर्ट क्या है, ओके, और इंडिया, इंडिया का <laughs> मतलब क्या? सर आप भी ना अजीबों गरीब बात कर रहे हैं, अब आप इंडिया का मतलब हमें समझाएंगे? जी, हमें आपको अच्छी तरह से समझाना पड़ेगा कि इंडिया मतलब क्या, और वो टाइम लेगा। इंडिया को भी डिफाइन किया गया, वापस पेज नंबर 1 पे आ जाइए। इंडिया को भी डिफाइन किया गया है और सेक्शन 2 सबसेक्शन 20, जिसको हम क्लॉज कहते हैं नॉर्मली, मैं माफी मांगता हूं, मैं बार बार बोलता हूं 2 के साथ जो भी आते हैं क्लॉजेज आते हैं, लेकिन हम यहां पर इसको सबसेक्शन बोलेंगे। सेक्शन 2 सबसेक्शन 27 में इंडिया को डिफाइन किया गया है। सेक्शन 2 सबसेक्शन 27 को इंडिया को डिफाइन किया गया है। India includes territorial water of India, बात खत्म। India includes territorial water of India. Sir अभी तक तो बवाल हो रहा था, गुड्स का मतलब क्या है, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का मतलब क्या है, अब आप एक नया मतलब लेकर के आ गए, territorial water of India. Again what's the meaning of territorial water of India? Okay, आ रहे हैं। अच्छा चलें, अब हम कुछ चीजें आपको, एक चार्जिंग सेक्शन हो गया, हम आपके साथ बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करते हैं जहां से हमने ये आपको पेजेस दिए हैं, आपका असाइनमेंट स्टार्ट होता है। कुछ डेफिनेशंस को पहले कवर कर लेते हैं। The first one definition is conveyance. ये कन्वीनियंस क्या है? कन्वीनियंस यानी साधन जिसके थ्रू सामान आता है और जाता है, ठीक है। तो conveyance include section 2 subsection 9 clause बोलेंगे आप, section 2 subsection 9, conveyance includes a vessel, aircraft and vehicle. Conveyance includes, section 2 subsection 9 ने बोला conveyance includes Vessel, aircraft and vehicle. क्यों सर? सर विदेश में सामान आपका हो सकता है पोर्ट से जाए या सी के थ्रू जाए, हाँ या ना, सी पोर्ट के थ्रू जाए, हो सकता है एयर के थ्रू जाए, हो सकता है बाई रोड जाए। तो सामान जाने के तीन रास्ते हैं, जल, थल, वायु। वाटर से जा सकता है, लैंड से जा सकता है, एयर से सामान जा और सामान आ सकता है। तो ये तीन रास्ते हैं सामान को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने के लिए। अगर पानी से जाएगा, समुद्र के रास्ते जाएगा तो हमें वेसल की जरूरत पड़ेगी, हवा से जाएगा तो एयरक्राफ्ट की जरूरत पड़ेगी और रोड से जाएगा तो व्हीकल की जरूरत पड़ेगी। और इन तीनों को मिला करके हम बोलेंगे कन्वीनियंस, यानी कि जिसके थ्रू या जिस मीडियम से सामान आ रहा है या जा रहा है, इंपोर्ट हो रहा है या एक्सपोर्ट हो रहा है, उसको हम कहते हैं कन्वीनियंस। अब हमें नहीं लगता कि कभी अब आप भूलेंगे कन्वीनियंस इंक्लूड्स what, जल, थल, वायु के थ्रू जाने वाले सामान को। तो किन के थ्रू, मोड क्या है, vessel, aircraft and vehicle, vessel, aircraft and vehicle, vessel, aircraft and vehicle. तो conveyance includes vessel, aircraft and vehicle. Is it clear? Ji sir, हो गया। अगली डेफिनेशन दी हुई है कोस्टल गुड्स की। किसकी? कोस्टल गुड्स, कोसने वाला गुड्स नहीं, कोस्टल गुड्स। ये कोस्टल गुड्स क्या है? और इसके नीचे देखें तो गुड्स इन ट्रांजिट दिया हुआ है। हम दोनों का मतलब समझने की कोशिश करते हैं। हमें यह समझ में आना चाहिए कि कोस्टल गुड्स क्या होते हैं और गुड्स इन ट्रांजिट क्या होते हैं। कुछ बेसिक डेफिनेशन जानना जरूरी है, तभी हमको इस चैप्टर को पढ़ने में मजा भी आएगा। मान लो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैंने कहा कन्वीनियंस के थ्रू सामान जाता है, कन्वीनियंस मीन्स क्या? अरे अब आपको मालूम है वेसल, एयरक्राफ्ट एंड व्हीकल। इसी तरह अगर आपको मालूम हो जाए कि coastal goods, goods in transit, then you your concept will be good enough. अब आप बात करते हैं सर कोस्टल गुड्स। ये मुंबई पोर्ट है, सी पोर्ट मान लें, और चेन्नई पोर्ट पर सामान जाना है। सर ये भी इंडिया में और ये भी इंडिया में है। ओके, अगर कोई सामान इंडिया के एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट पर जाता है, अब चाहे वो जल, थल, वायु जहां से जाए, मतलब वेसल, एयरक्राफ्ट एंड व्हीकल या रोड, एयर और फिर आपका, अ, सी के थ्रू कैसे भी जाए एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट में, Not an imported goods. तो ये आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का केस नहीं है भाई, अदर देन इंपोर्टेड गुड्स की बात हो रही है, उसको हम कहते हैं कोस्टल गुड्स। कोस्टल मतलब तटीय, एक तट से दूसरे तट पर, एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट पर, लेकिन with in the same country. अब बताइए क्या कोई सामान Delhi से Gorakhpur या Delhi से मुंबई या फिर Delhi से लखनऊ नहीं जा सकता है, या लखनऊ से कहीं नहीं? बिल्कुल जा सकता है सर। तो उसके लिए अगर हम यूज करते तो क्या हम उसको मान लें इंपोर्ट? नहीं सर, उसको हम नहीं मानेंगे, not an imported items. तो coastal goods other than imported goods transported in a vessel from one port in India to another. और यहां पर आपको ढंग से याद रखना है, मैंने कोस्टल का मतलब बताया तटीय गुड्स, क्या बोला? तटीय, तट पर। और यहां पर तटीय का मतलब या कोस्टल का मतलब वेसल से है, जरा ढंग से अंडरलाइन कर लें, वेसल ना कि व्हीकल और ना कि एयरक्राफ्ट, यहां केवल वेसल, अंडरलाइन बिल्कुल कर लेंगे। Imported goods transported in a vessel from one port in India to another port in India. Transit of goods. अब एक सामान चला, ढंग से सुनेंगे, हमारे सा-, चार सामान चले ए बी सी डी, ये चार गुड्स चले यूएस से और इंडिया में जहाज आया और उसने ए बी को यहीं गिरा दिया। अब बाकी सामान सी एंड डी को लेकर वो ऑस्ट्रेलिया चला गया, हो सकता है ना, कहां लेकर गया हो? ऑस्ट्रेलिया। कोई जहाज अगर इंडिया में आता है तो क्या सारा सामान यहीं गिराने के लिए आता है? अरे नहीं सर, उसने कई लोगों का सामान लिया, हो सकता है दूसरे देश में यहां से चला जाए, बिल्कुल हो सकता है। तो सामान इंडिया में आया और इंडिया से चला गया, क्या टैक्स लेगा इंडिया? नहीं लेगा India, without payment of duty है। हाँ, सामान है ना रास्ते में, सामान कोई बंदा, भाई मैं, मैं, मैं मुझे यहां से अपने सिटी से अगर Delhi जाना हो, बीच में मुझे कुछ सामान किसी को देना हो तो मैं दे दूंगा, इसका मतलब नहीं कि उसको सामान देकर मैं वापस आऊंगा फिर मैं जाऊंगा। अरे अगर रूट वही पड़ रहा है तो वो सामान छोड़ते हुए जाएंगे, रूट वही जा रहा है तो सामान जो बीच वाला है वो छोड़ते हुए जाएंगे। कॉस्ट कंट्रोल करना है ना, पाप नहीं गुनाह तो नहीं कर रहे। हाँ, लेकिन कोई भी सामान जो इंडिया के कस्टम स्टेशन पर आएगा आउटसाइड इंडिया से, मेरी बात ढंग से समझेंगे, कोई भी सामान, यानी कि मैं बात कर रहा हूं गुड्स की, गुड्स मींस क्या अभी मैं बताने वाला हूं, कोई भी गुड्स, कोई भी गुड्स जो आउटसाइड इंडिया से इंडिया में आ रहा है, उसको import manifest, general import manifest भरना पड़ेगा, यानी इंपोर्ट मैनिफेस्ट में उसको दिखाना पड़ेगा कि ये ये सामान मेरे पास है और ये ये सामान इंडिया में उतरेगा और ये ये सामान हम आगे लेकर जाएँगे, ये शो करना पड़ेगा। अब बात समझ में आई? तो कोई भी बंदा बाहर से आ रहा है, सामान ले आ रहा है, आप अपनी इंपोर्ट मैनिफेस्ट को दिखा दो। इंपोर्ट मैनिफेस्ट में हर एक आइटम की डिटेल होती है कि आपके उस व्हीकल में, आपके उस कन्वेंस में है क्या क्या और कौन सा सामान यहाँ लोड होगा, अनलोड होगा और कौन सा सामान आप दूसरे जगहों पर ले जाकर के अनलोड करोगे। Each and every details you can find in that import manifest में। ये नहीं कि अच्छा अच्छा ये सामान दूसरे अच्छा और छोड़ दो, टैक्स नहीं ले, जाओ जाओ, ऐसे नहीं। अरे भैया इंपोर्ट मैनिफेस्ट लाओ, ऐसे कैसे छोड़ दें तुमको, स्मगलर हो। अब आते हैं, यहाँ से आया सामान, उसके इंपोर्ट मैनिफेस्ट में लिखा है ए बी सी डी। अब ए बी को तो उसने इंडिया में छोड़ दिया, सी डी को ले गया, ले गया, तो इंपोर्ट मैनिफेस्ट में दर्ज है सी डी और लिखा है कि ये सामान कहाँ अनलोड होगा, तो उसको बिना ड्यूटी पेमेंट किए ले जाने देते हैं। तो ये जो सी एंड डी है इसको हम कहते हैं goods in transit. Now for India purposes it is goods in transit. मैं पढ़ देता हूं, ट्रांजिट ऑफ गुड्स या गुड्स इन ट्रांजिट। तो फिलहाल आप ट्रांजिट ऑफ गुड्स बोलेंगे, टेक्निकल वर्ड या term is transit of goods. Conveyance, conveyance includes a vessel, aircraft and a vehicle. ठीक है sir. Coastal goods means goods other than imported goods transported in a vessel from one port in India to another. ठीक है सर, अब समझ में आ गया। कोस्टल यानी तटीय गुड्स, इंडिया वेसल में एक तट से दूसरे तट पर जाना, इंडिया से इंडिया में। Transit of goods, these goods should be mentioned in transit goods in the import general manifest. They are allowed by the custom to be transited through Indian port without payment of duty. बता दिया मैंने आपको, कंसेप्ट अब क्लियर हो गया कि ट्रांजिट ऑफ गुड्स क्या होते हैं। कस्टम स्टेशन, सर सर अगर ना तीन तरह से जल थल वायु यानी कि लैंड के थ्रू, एयर के थ्रू और वेसल के थ्रू सामान जाता है तो उनके तीन तरह के स्टेशन भी बनेंगे। कस्टम एयरपोर्ट, हाँ जी, कस्टम पोर्ट, हाँ जी, और land custom. Custom port, custom airport और custom land. Custom port, custom airport और कस्टम लैंड। तो ये कस्टम स्टेशंस होते हैं। आपको अगर Delhi में एक जगह से दूसरी जगह जाना हो तो आप कौन सी गाड़ी पकड़ेंगे? सवारी गाड़ी पकड़ेंगे या माल गाड़ी पकड़ेंगे? नहीं सर, दोनों में से कोई नहीं पकड़ेंगे, हम तो मेट्रो में जाएँगे। हाँ, तो सही जगह, सही जगह जाना हो तो सही तरीके से जाएँगे, ऐसे नहीं माल गाड़ी पर बैठ गए और गाड़ी के <laughs> धीरे धीरे चले। ठीक है, फिलहाल तो custom station means any custom port, custom airport और लैंड कस्टम। ठीक है।
ये जो नीचे दिया हुआ है, मैं विद इफेक्ट फ्रॉम दिया हुआ है कि सीबीसी को पावर है कि कस्टम स्टेशन या कस्टम स्टेशन के अलावा भी किसी दूसरी जगह सामान को अनलोड करवाया जा सकता है। उसके लिए आ, आगे हम लोग देखेंगे, सेक्शंस आएंगे, उसके लिए अभी बीमार होने की जरूरत न को। आगे बढ़ते हैं। गुड्स, इतनी देर से रोक रखा था सर, अब जाकर के आप आए हैं। गुड्स की डेफिनेशन देखें तो सेक्शन 2 सब सेक्शन 22 में दिया होगा गुड्स की डेफिनेशन, सेक्शन 2 सब सेक्शन 22, वैसे क्लॉज है सेक्शन 2 सब सेक्शन 22 में गुड्स की डेफिनेशन दी और बहुत ही बढ़िया डेफिनेशन है। जब मैं इस गुड डेफिनेशन को पढ़ूंगा ना, आपके चेहरे पर हाँ, मुस्कुराहट, आपके चेहरे पर थोड़ी चिंताओं की लकीरें आ जाएंगी। हंसने वाले हंसेंगे, टेंशन वाले टेंशन लेंगे। ऐसा क्या है सर गुड्स की डेफिनेशन में? पहली लाइन पढ़ लें, गुड्स में शामिल है कन्वीनियंस, सर कन्वीनियंस नहीं लिखा है, गुड्स में शामिल है वेसल, एयरक्राफ्ट एंड व्हीकल। तो क्या है ये? कन्वीनियंस। सर कन्वीनियंस, हाँ आप कह सकते हैं ये कन्वीनियंस है, लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर मेरा काम है जहाज़ों को खरीदना और मेरा काम है जहाज़ों को बेचना, और विदेश से, दूसरे देश से मैं इंडिया में सामान कुछ मंगाता हूं जहाज को, चाहे वो वेसल हो, व्हीकल हो, एयरक्राफ्ट हो, तो क्या वो इंपोर्ट नहीं हुआ? हुआ ना सर। दूसरे देश से गुड्स आया, गुड्स आया कि जहाज आया? सर गुड्स आया, इस केस में वो गुड्स है। अरे मैं नहीं, वो डेफिनेशन भी यही बोल रही है, गुड्स में पहले पहले गुड्स में वेसल, व्हीकल एंड एयरक्राफ्ट इसीलिए शामिल किया है। अगर गुड्स की डेफिनेशन में वेसल, एयरक्राफ्ट और व्हीकल को शामिल नहीं करते तो जितने लोग भी सामान को खरीदते और बाहर भेजते या बेचते, तो जितने लोग भी सामान को खरीदते या बाहर बेचते उनके ऊपर टैक्स नहीं लगता, कस्टम ड्यूटी नहीं, <laughs> नहीं लगती जी। अब बात समझ में आई? नहीं समझ में आई? अगर हम वेसल, एयरक्राफ्ट और व्हीकल को गुड्स की डेफिनेशन से हटा दें, ध्यान इधर दें, हटा दिया, तो उसके बाद मान लो अगर मैं कोई वेसल खरीदता हूं दूसरे देश से, तो क्या वो गुड्स माना जाएगा? नहीं माना जाएगा, क्योंकि उसको तो गुड्स की डेफिनेशन में रखा ही नहीं है। तो ऐसा ना हो, तो इसीलिए इसको इसमें शामिल कर लिया गया है। आप इसको कन्वीनियंस पढ़ेंगे, लेकिन मैं इसको कन्वीनियंस नहीं बोलूंगा। वो इसलिए नहीं बोलूंगा क्योंकि कन्वीनियंस का मतलब होता है कि जिसके मोड के थ्रू आप सामान को ला रहे हैं या ले जा रहे हैं। ठीक, अब मैं कुछ मान लो वेसल मंगाता हूं, अब वेसल को दूसरे वेसल के ऊपर रख कर लाने की जरूरत नहीं है, वो वेसल खुद तैयार करके आ जाएगा, ड्राइवर चला कर आ जाएगा यहां तक, ड्राइवर ना बोले, ठीक है। तो vessel, aircraft and vehicle, storage, baggage, storage, storage, हाँ उस सामान में कई बार स्टोरेज होता है, जैसे फ्यूल हो गया, ऑयल हो गया, डीजल हो गया, मेंटेनेंस का सामान हो गया, लूज टूल्स हो गए, फर्नीचर, स्टोरेज, बैगेज, लोगों के सामान को भी हम बैगेज को भी गुड्स मान लेते हैं, baggage, currency and negotiable instruments and any other kind of movable property. Movable property, movable को तो वैसे भी आप इधर से उधर नहीं ले जा सकते, हनुमान जी के सिवाय ये ताकत किसी में नहीं। तो फिलहाल goods includes vessel, aircraft and vehicle, storage, baggage, currency and negotiable instrument, any other kind of movable property. मैं फिर पढ़ देता हूं, goods includes vessel, aircraft and vehicle, stores, baggage, currency and negotiable instruments and any other kind of movable property. India के डेफिनेशन पर वापस आते हैं, India includes territorial water of India. अब आते हैं इंडिया को समझने की कोशिश करते हैं। कुछ बेस चीजें तो हम लोग को समझ में आ गई, मजेदार है क्योंकि सामान को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करना है, तरीके जानने हैं। अच्छा, इंडिया क्या बोला? Includes territorial water of India. अब ये टेरिटोरियल वाटर ऑफ इंडिया क्या होता है, ढंग से सुनेंगे ये कहानी। ये समुद्र है, क्या है? और ये समुद्र के नीचे की जमीन है, क्या है? जमीन है, होती है ना ऐसे। यहां पर आप पैदल चलते हैं, घुटने तक पानी आता है, आया ना, उसके बाद नाक तक पानी आएगा, उसके बाद आंख मुंह सब डूब जाएगा, उसके बाद हम तैरने लगते हैं, कुछ आगे बढ़े तो सीधे कितनी दूर अंदर तक जाएंगे, नोबडी नोस। ये डेप्थ होती है। इसको हम लोग नाम देते हैं, चलिए इसको हम कहेंगे बेस लाइन। क्या बोलेंगे? Base line. अच्छा सर, इसको हम नाम देंगे बेस लाइन। जब आप डेफिनेशन देखेंगे ना इसकी, नीचे देखें टेरिटोरियल, तो हर जगह आपको बेस लाइन, बेस लाइन, कोई ऐसा नाम नहीं होगा जहां पर बेस लाइन का नाम ना आया हो, क्योंकि अब हर चीजें ये समझ लीजिए लाइन ऑफ कंट्रोल है, एलओसी है, अब सारी चीजें यहीं से डिसाइड होंगी। अच्छा, और ये जो होता है ना, इसको हम लोग एक नाम देते हैं, कॉन्टिनेंटल शेल्फ ऑफ इंडिया। इसको क्या नाम देते हैं? Continental shelf of India. मैं पढ़ देता हूं डेफिनेशन क्या है कॉन्टिनेंटल शेल्फ ऑफ इंडिया की, पेज नंबर टू पर है। Continental shelf is the part of the sea floor, part of the sea floor, समुद्र के अंदर की जमीन, sea floor adjoining a land mass where the depth gradually increases. ये गहराई बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। Before it plug in, plunges, before it plunges into the ocean deeps, अचानक ही क्या होती है, बढ़ जाती है ये गहराई।
तो ये कहलाता है आपका, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है। नॉर्मली ये 200 मीटर तक के लिए होती है। अगले खबर normally this is not sure, 100% नहीं हो सकता 200 मीटर, लेकिन हाँ नॉर्मली ये 200 मीटर की गहराई, ये वाली डेप्थ जो होती है इसको हम लोग 200 मीटर तक का मानते हैं, और ये हमारी बेस लाइन होती है। क्या होती है? Base line. अब हमारा इंडिया क्या है? क्या ये इंडिया है? हाँ बिल्कुल, अभी हम इंडिया में ही हैं। अगर हम पैर जा रहे हैं, नाक मुंह तक पानी आ गया तो हम इंडिया में ही हैं। ऐसा नहीं कि अब समुद्र में दूसरे देश में चले गए, जल लोक में नहीं चले गए, अभी भी इंडिया लोक में ही है। अब यहां से ढंग से सुनेंगे, ये आपका पानी है, ये आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ हो गया, इसको हम बेस लाइन बोलेंगे। और यहां से 12 नॉटिकल माइल्स, कितने माइल्स? 12, 12 नॉटिकल माइल्स तक का जो आपका हिसाब किताब होगा ना, वो टेरिटोरियल वाटर ऑफ इंडिया माना जाता है। बेस लाइन से ये माना जाता है टेरिटोरियल वाटर ऑफ इंडिया, ये 12 नॉटिकल माइल्स तक। और अभी खत्म नहीं हुआ हमारा हिसाब किताब, अब हमारा कंटिजियस जोन ऑफ इंडिया तक मामला पहुंचेगा। अभी भी हम इंडिया में ही है, 12 नॉटिकल माइल्स हमारा इंडिया में ही है। ये आपका एक लेवल खत्म हो गया, ये समुद्र बहुत लंबा चौड़ा है। अभी आपका केवल 12 नॉटिकल माइल्स खत्म हुआ है, अब आपका 24 नॉटिकल माइल्स होगा, यानी 12 नॉटिकल माइल्स और। इसको हम कहते हैं इंडियन कस्टम वाटर, दोनों को मिलाकर के इंडियन कस्टम वाटर। कहां से? बेसलाइन से। Indian custom water includes Indian territorial water and in totality it is, it covers 24 nautical miles, यानी 12 नॉटिकल माइल्स और ऐड हो गए। तो इन 12 नॉटिकल माइल्स को हम लोग क्या नाम देते हैं? कंटीजस जोन ऑफ इंडिया। क्या नाम देते हैं? Zone of India. Sir ये भी कहानी क्लियर हो गई। आज तक तो हम सर ये माइल्स क्यों नहीं बोलते, तो आप, मैं पूछूंगा किलोमीटर क्यों नहीं बोलते, मील क्यों नहीं बोलते, नॉटिकल माइल क्यों बोल रहे हो? वो इसलिए नॉटी नॉटी है ना, समुद्र का पानी नॉटी नॉटी रहता है ना, उसको कैसे <laughs> नापा जाए? उसको नापने के लिए जो मेजरमेंट यूज किया जाता है that is to be known as nautical miles. वो एक्यूरेट नहीं हो सकता, 100% एक्यूरेट नहीं हो सकता। हाँ, उसके लिए 1.067 करके माइल्स का एक सिस्टम है, उससे आप नाप सकते हैं। फिलहाल हम वहां नहीं जा रहे, आगे बढ़ते हैं। अब आता है कॉन्टिजियस जोन ऑफ इंडिया, अगर जोड़ दिया जाए तो टोटल हो जाएगा 24 नॉटिकल माइल्स, और ये 24 नॉटिकल माइल्स यानी इंडियन टेरिटोरियल वाटर और Indian custom water, Indian territorial water और कॉन्टिजियस जोन को मिला करके बनता है हमारा इंडियन कस्टम वाटर। सर समझ में आ गया।
लास्ट पॉइंट आता है, ढंग से सुनेंगे, exclusive economic zone of India. Exclusive economic zone of India beyond the into Indian territorial water, beyond the Indian territorial water, beyond the Indian territorial water, the limit of exclusive economic zone is 200 nautical miles from the nearest point of the baseline. फिर से, फिर से बेसलाइन की बात बोला, हर जगह बेसलाइन। तो यहां इस बेसलाइन से ये है 200 नॉटिकल माइल्स, हाँ या ना? और इसमें से अगर बियॉन्ड की बात करें तो ये कवर होगा 188 नॉटिकल माइल्स टोटल। इसमें से ये भी हटा दें तो एक्स्ट्रा बियॉन्ड हो गया इन दोनों के 176, लेकिन हमको इतना नहीं जाना। ये पूरा कहलाता है हमारा exclusive economic zone of India. और यहां पर इंडिया को पूरे पावर होते हैं। साउथ चाइना सी में आप देख ले होंगे लड़ाई किस चीज की है, बवाल किस चीज का है। अरे ये यूएन में पास्ड है, यूएन ने सारे दुनिया के देशों को बोल रखा है, ये आप हम लोग सर्वसम्मति से ये फैसला लेते हैं कि 200 नॉटिकल माइल्स तक आपका हिस्सा माना जाएगा, ये आपकी सोवरेनिटी का हिस्सा है, आप इसके अंदर जो करना चाहें, आप तेल निकालें, आप गैसेस निकालें, नेचुरल रिसोर्सेज निकालें, that is up to you. अब अमेरिका या चाइना आकर हमारे समुद्र तट पर अंदर आकर कहेगा हम तो समुद्र में हैं, तुम्हारा क्या जा रहा है, तो वो बवाल वाला हिसाब हो जाएगा। उसके आगे फ्री वाटर माना जाता है, किसी दुनिया के किसी देश का उस पर हिस्सा नहीं माना जा सकता, कोई भी आ जा सकता है। तो कहने का मतलब प्रॉब्लम कहां पे है, यही। अब आते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। ये इंडिया का पावर है कि वो अपने इस जोन का यूज करे, यानी बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल्स तक हमारा हिस्सा है, 200 नॉटिकल माइल्स तक हमारा हिस्सा तो है, वो हमारी सोवरेनिटी का हिस्सा है। लेकिन अगर मैं वापस जाऊं इंडिया की डेफिनेशन में, from the point of view of customs act, तो हमें पता चलेगा पेज नंबर 1 पर वापस, India includes territorial water of India. वापस आ गए यहीं पर, उतना आगे मत जाओ, वापस यहीं पर आ जाओ। हम यहां तक की बात करते हैं, यहां तक की बात करेंगे कस्टम में। क्यों सर यहां तक की बात क्यों करेंगे? अगर कोई जहाज यहां से आ रहा है, यहां से जा रहा है, हम उसको छेड़ेंगे नहीं, वो आ सकता है, वो जा सकता है, हम उससे पूछताछ कर सकते हैं।
यहां आ गया तो भैया एक बात बताओ, तुम यहां तो आए हो मेरे देश के सामने, ऐसा तो नहीं अपने जहाज पर मिसाइल्स वगैरह लाकर दिखाओ क्या लाए हो। वहां हमने नहीं बोला दिखाओ क्या लाए हो, यहां हम बोल सकते हैं दिखाओ तुम्हारे जहाज पे क्या है, जा रहे हो मेरे हिस्से से, देख सकते हैं। यहां अगर कोई आ जाता है तो बेटा इंपोर्ट हो गया, इंपोर्ट हो गया। पहले बड़ा टेंशन होता था कि कहां इंपोर्ट माने, यहां माने, यहां माने, यहां माने, यहां माने, यहां माने, किस जगह पर इंपोर्ट माने, we were confused about that. अब इसके लिए दो केस लॉज आ गए और खास करके उन केस लॉज ने सारा का सारा टेंशन खत्म कर दिया इंपोर्टेशन से रिलेटेड, कि किस पॉइंट पर हम टैक्सेबल इवेंट मानेंगे। सर टैक्सेबल इवेंट आ रहे हैं, आ रहे हैं, धीरे धीरे नई चीज आ गई ना, एक चीज अपने आप कड़ी में जुड़ गई। हाँ, तो टैक्सेबल इवेंट पर आ रहे हैं। कब टैक्सेबल इवेंट होगा? इंपोर्ट तो हो गया, इंपोर्ट हुए, अभी जहाज यहां आने में दस दिन धीरे धीरे चाल चल रहा है, पांच दिन चलता रहेगा। टैक्सेबल इवेंट कब होगा, टैक्स कब माना जाएगा, लेवी हो गया। चलिए बीच में इंटरप्शन हो गया, आ, वापस आते हैं अपने लाइन पे। और मैं आपको बता रहा था, एक गाना याद आ गया, शेयर करूं, शेयर नहीं शेयर करूं, फिर पुकारो मुझे फिर मेरा नाम लो। ये गाना था देवानंद के ऊपर और पिक्चर का नाम था तीन देवियां। सर गाना याद नहीं आया। ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत, कौन हो तुम बतलाओ, देर से कितनी दूर खड़े हो और करीब आ जाओ। इसी में ये लाइन थी, फिर पुकारो मुझे फिर मेरा नाम लो। तो फिलहाल हम वापस आते हैं, किसी ने डिस्टर्ब कर दिया था, पुकार लिया था, तो गाना भी याद आ गया पुकारो पुकारो पर। हम लोग थे यहाँ पर कॉन्टिनेंटल शेल्फ से, ये सब ठीक है, सब हो गया था। हम लोग कहाँ थे भाई? हाँ, दो केस लॉज आए हमारे ऊपर। टैक्सेबल इवेंट लगेगा कहाँ? हम तो यहीं पर थे, टैक्सेबल इवेंट कहाँ लगेगा? इधर लगेगा, इधर लगेगा। तो दो केस लॉज आए जिन्होंने ये डाउट ही खत्म कर दिया कि टैक्सेबल इवेंट बेसिकली लगेगा कहाँ। आएंगे थोड़ी देर में, उस पर भी आएंगे टैक्सेबल इवेंट की सिचुएशन पर। हमने आपको सारा का सारा इंडिया की definition, territorial water, Indian custom water, contiguous zone of India, exclusive economic zone of India, continental shelf of India, इतनी चीजें तो आपको क्लियर कर दी। हाँ सर, गुड्स की डेफिनेशन भी आपको मैंने बता ही दी।
अब आते हैं लेवी एंड कलेक्शन पर, ढंग से सुनेंगे। टैक्सेबल इवेंट जब होगा इसका मतलब लाइबिलिटी अराइज हो गई, लेवी हो गया। टैक्सेबल इवेंट होने पर सामान इंपोर्ट हो गया, कब मानेंगे सामान इंपोर्ट हो गया? तो जैसे ही सामान इंपोर्ट होता है टैक्सेबल इवेंट लग जाता है, यानी उस समय अब आपके ऊपर ड्यूटी लाइबिलिटी हो गई, दैट इज लेवी। कलेक्शन जरूरी नहीं कि टैक्स ड्यूटी लेवी हुई। अब मान लो रास्ते में बीच में ड्यूटी लेवी हो गई, दो मिनट के लिए मान लेते हैं जहाज अभी बीच में है और हम हो गया हो गया इंपोर्ट हो गया, लाओ पैसा लाओ, अब दौड़ कर जाओ, डूब डाब करके जाओ, वहां से पैसा ले आओ। नहीं भैया, टैक्सेबल इवेंट हो गया। Now for the purpose of administration we can postpone our collection. It might be at the time of the taxable event exactly or might be it defers. Defers नहीं डेफर्स। हो सकता है हम इसी समय टैक्स ले लें, हो सकता है कभी बाद में लें, तो कब लेंगे वो बात की बात है। लेवी उसी समय होगा जैसे ही टैक्सेबल इवेंट होगा। As and when the import occurs, as and when export occurs, taxable event would be there. तो कब होगा इंपोर्ट, कब होगा एक्सपोर्ट, उसका टैक्सेबल इवेंट क्या होगा, अभी हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करने जा रहे हैं, उसकी चिंता करने की आपको जरूरत न को है। वापस आते हैं चार्जिंग सेक्शन हमने आपको बता दिया था। Except as provided in this act or any other law for the time being in force, duty of custom shall be levied at such rates as may be specified under this under the Customs Tariff Act 1975 on goods imported into and exported from India. खत्म होने वाला है, जिसमें government goods and non government goods दोनों को इक्वली ट्रीट किया जाता है। लेकिन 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 जरूरी नहीं वही रेट्स लगे जो कस्टम्स टैरिफ एक्ट में दिए हैं इंपोर्ट पर या एक्सपोर्ट पर। क्यों सर? इसके तीन एक्सेप्शंस हैं सब्जेक्ट टू तेरह बाईस तेईस, सेक्शन नंबर तेरह, सेक्शन नंबर बाईस, सेक्शन नंबर तेईस। तो तेरह बाईस तेईस हमेशा दिमाग में रखेंगे, तेरह बाईस तेईस, तेरह बाईस तेईस, thirteen twelve, thirteen twenty two and twenty three, thirteen twenty two and twenty three, thirteen twenty two and twenty three, ये तीन सेक्शंस हैं। पहला बोलता है ड्यूटी ऑन पिलफर्ड गुड्स। हमने सामान मंगाया दस हजार किलो, लेकिन मुझे मिल रहा है नौ हजार किलो। मैंने मंगाया था दस हजार किलो, लेकिन मुझे मिला नौ हजार किलो। ये एक हजार क्या है? पिलफर्ड मान लेते हैं दो मिनट के लिए, पिलफर्ड आएगा, वो सेक्शन आएगा सेक्शन थर्टीन में। हम लोग नेक्स्ट सेशन में इसी को ही पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट सेशन में थर्टीन, ट्वेंटी टू एंड twenty three को ही डिस्कस करने जा रहे हैं। पिलफर्ड गुड्स क्या होता है, डैमेज्ड गुड्स क्या होता है, हाँ या ना, उस बारे में हम लोग देखेंगे। डिस्ट्रॉयड गुड्स क्या होता है। तो फिलहाल no duty on pilfered goods. ओ ओ मैंने क्या बोला, ओ ओ no duty on pilfered goods, जबकि लिखा है कस्टम्स टैरिफ एक्ट में रेट ऑफ टैक्स ये, लेकिन उसके बावजूद हम कह रहे हैं नो ड्यूटी। तो सेक्शन तेरह देखना पड़ेगा, आखिर कौन सी ऐसी जगह है जहां पर नो ड्यूटी।
Reduced duty on damaged goods, no duty, reduced duty and remission of duty on destroyed goods. तो 13, 22 और 23 की बात हम लोग नेक्स्ट सेशन में करेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है। ओके, टैक्सेबल इवेंट जहां पर हम लोग थे खत्म होने वाला है, मुश्किल से 5 या 10 मिनट और लगेगा। After the completion of taxable events, we'll try to complete or conclude this session, this one chapter in our next session. और पहले के दो सेशन में ही आप लोग बहुत कुछ जान जाएंगे, उसके बाद आपको Customs Act में दिक्कत नहीं आएगी, एक सुर लय ताल आपका कोऑर्डिनेशन मेरे साथ सेट हो जाएगा। दो केस लॉज दिए, पहले यहां पर लिखा हुआ है earlier a lot of problems were faced in determining the point at which the transport importation और exportation takes place. The root cause of the problem was definition of India. क्यों? Definition of India includes the territorial water of India. अब टेरिटोरियल वाटर ऑफ इंडिया एक नॉटिकल माइल्स नहीं है बल्कि 12 नॉटिकल माइल्स है। प्रॉब्लम तो ये होता है कब हम इंपोर्ट माने कब हम एक्सपोर्ट माने, किस सही समय पर। अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट वो 12 नॉटिकल माइल्स क्रॉस करने में उसको 5 दिन लग गए, तो 5 दिन तक हम का इंतजार करते रहे? नहीं भैया, ये है आपका case law. Garden silk mills और दूसरा है आपका किरण स्पिनिंग मिल्स। तो दो चीजें आप याद रखेंगे, garden silk mills and Kiran spinning mills. Garden silk mills and Kiran spinning mills, ये आपका टैक्सेबल इवेंट को डिफाइन करता है, मतलब इन्होंने कंफ्यूजन दूर कर दिया। गार्डन सिल्क मिल्स ने इंपोर्टेशन की बात की कि जैसे ही टेरिटोरियल वाटर में जहाज एंटर किया, जैसे ही टेरिटोरियल, अ, वाटर में जहाज एंटर किया, टैक्सेबल इवेंट हो गया। और तो और इंपोर्टेशन खत्म नहीं हुआ, इंपोर्ट स्टार्ट हो गया, इंपोर्ट स्टार्ट हो गया। चलिए मैं आपको एक कहानी बताता हूं। ये जो पेन है ना मेरी, ये अमेरिका में मैन्युफैक्चर्ड है। कहां पे? यूएस में। अगर यूएस मैन्युफैक्चर्ड ये पेन है तो मैं क्या बोलूंगा, ये जो कालीन नीचे बिछा हुआ है ये, ये ऑस्ट्रेलिया मैन्युफैक्चर्ड है, ऑस्ट्रेलिया से मैंने मंगाया। तो आप क्या बोलेंगे, सर ये इंपोर्टेड आइटम्स है। जेल हो जाएगी अगर घर पे किसी सामान को बोला ये इंपोर्टेड है। बोलना भूल जाओ ये इंपोर्टेड है। अरे इंपोर्टेड का मतलब तो ये होता है जिस पर टैक्स देना बाकी है, जिस पर कस्टम ड्यूटी नहीं दी गई है। अगर इस सामान पर मैंने कस्टम ड्यूटी दे दी, हो गया ये इंडियन। अब ये इंडियन कैटेगरी में आ गया, ये इंडियन सामान में शामिल हो गया क्योंकि मैंने इस पर ड्यूटी दे दी। Now this item is no more imported goods as and when the duty has been paid out और असेसमेंट हैज बीन डन। तो जैसे ही ड्यूटी पेड हो गई, आपका ये इंपोर्ट गुड्स नहीं है अब। Is it clear? अब आप ये नहीं कहेंगे ये तो इंपोर्टेड पेन है, जेल हो जाएगी बेटा। तो उसी तरह से यहां पर इंपोर्टेशन कब स्टार्ट हुआ, जैसे ही वो इंडियन टेरिटोरियल के अंदर एंटर किया, इंपोर्ट हो गया, इंपोर्टेशन स्टार्ट हो गया। और ये कंटिन्यू रहता है, कंटिन्यू रहता है, हाँ, जब तक कि जब तक कि कस्टम मतलब एक बार ये कस्टम बैरियर में एंटर कर गया, कस्टम बैरियर कहां पर है? 12 नॉटिकल माइल्स। भैया इसके अंदर अगर घुस गए हो ना तो बताओ और टैक्स दे करके जाना, बिना टैक्स दिए तो जाना मत, बिना टैक्स दिए जाना मत। अगर इस 12 नॉटिकल माइल्स में एंटर कर गए इंडियन टेरिटोरियल वाटर में, तो अब आपके ऊपर तो टैक्स लायबिलिटी बनेगी ही बनेगी, भले ही गलती से अब अंदर आ गए हो तो बेटा। तो अगर इस 12 नॉटिकल माइल्स के अंदर आ गए तो इसका मतलब इंडियन टेरिटोरियल वाटर में आप एंटर कर गए, और इंडियन टेरिटोरियल वाटर में जैसे ही आप एंटर करोगे आपके ऊपर टैक्स लायबिलिटी अराइज हो जाएगी, टैक्सेबल इवेंट स्टार्ट हो जाएगा और ये कंटिन्यू रहेगा। ढंग से सुनेंगे, गार्डन सिल्क मिल्स का केस है। In case of goods cleared for home consumption, sir ये होम कंजम्पशन क्या है, थोड़ा पेशेंस रखें, छोड़ दें इस लैंग्वेज को। The Supreme Court observe that import of goods will commence when they crosses the territorial water but continues, खत्म नहीं हुआ, यहां एंटर कर गया लेकिन अभी भी जहाज चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, but continues and is completed when they become part of the mass of the goods within the country. एक बार मैंने इस पर ड्यूटी दे दी, बात खत्म, now it is Indian goods. मैं भी तो वही बोल रहा हूं, लेकिन जब तक मैं इस पर ड्यूटी नहीं दे रहा हूं तब तक ये इंपोर्टेड गुड्स है। जब तक मैं इस पर ड्यूटी ना दे दूं, वही कोर्ट ने भी बोला, तो मेरे बोलने से कोर्ट ने नहीं बोला, कोर्ट ने बोला तब मैं बोल रहा हूं। तो बोला है the Supreme Court observe that import of goods will commence, commence, import of goods commence हो गया, स्टार्ट हो गया when they crosses the territorial water but continues and is completed when they become part of the mass of the goods within the country and the taxable event being reached at the time when the goods reach the custom barriers and bill of entry for home consumption is filed. तो टैक्सेबल इवेंट कहां होगा? टैक्सेबल इवेंट होगा जब आपका सामान यहां आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, ये रुका पोर्ट पर और पोर्ट वाले की कस्टडी में ये सामान है। अब मेरा सामान पोर्ट पे पड़ा हुआ है, मेरा सामान पोर्ट पे पड़ा हुआ है, मैं पोर्ट में जाऊंगा, मैं कहूंगा ये लो मेरी bill of entry. Bill of entry का मतलब ना I, I, I am just showing interest to release those goods after the making the payment of the duty. Now I am showing my interest. तो जैसे ही मैंने बिल ऑफ एंट्री फाइल की कि हम इसको अपने घर ले जाना चाहते हैं, चाहे उसका मैं बिजनेस करूंगा चाहे घर में यूज करूंगा, चाहे मैं बिजनेस करूंगा चाहे घर में यूज करूंगा, इसको हम कहते हैं होम कंजम्पशन के लिए। यानी मैं अपने गुड्स को रिलीज करवा रहा हूं होम कंजम्पशन के लिए। होम कंजम्पशन यानी इंडिया में कंजम्पशन के लिए, चाहे किसी भी तरह से, चाहे उसका दूसरे सामान बनाने में यूज करूं, अपनी फैक्ट्री में यूज करूं, बेचने के लिए यूज करूं, या फिर उसको पर्सनल यूज करूं। वो हो गया आपका। जैसे ही मैंने बिल ऑफ एंट्री भरी, समझ लो आपका ये इंपोर्ट कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो गया, इंपोर्ट इज ओवर, क्योंकि अब आपका लैंड मास का हिस्सा बन गया वो आइटम, आप उस पर ड्यूटी देने के लिए तैयार हो। लेकिन जब तक वो कस्टम बैरियर्स में है तब तक वो इंपोर्ट चल रहा है, खत्म नहीं हुआ। आपने बिल ऑफ एंट्री भरी होम कंजम्पशन के लिए, खत्म।
अब आप ड्यूटी दे रहे हो, खत्म, वो इंडियन गुड्स हो गया। दूसरा, कभी कभी होता क्या है कि मैंने, मुझे सामान सस्ता मिल रहा था विदेश से, बार बार सामान दूसरे देश से मंगाना बड़ा टेढ़ी खीर होता है, तो मैंने कहा चल मंगा लेते हैं बहुत ढेर सारा सामान, छह महीने का सामान एक ही बार में मंगा लो। मंगा तो लिया, अब रखेंगे कहाँ, मेरे पास अपने रखने की जगह नहीं है। ओके, आ, मैं करूं तो करूं क्या? अब कस्टम पोर्ट वाले वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी देते हैं, तो गवर्नमेंट के भी हो सकते हैं, प्राइवेट भी हो सकते हैं। तो वेयर हाउस की फैसिलिटी आती है। वेयर हाउस की फैसिलिटी जैसे जैसे आप पैसा देते जाएंगे ड्यूटी का, आप अपना सामान लेते जाएंगे। वेयर हाउस का आपको रेंट भी देना पड़ेगा, ऐसा नहीं घर की खेती है। आप अगर वेयर हाउसिंग का यूज कर रहे हो, चाहे गवर्नमेंट चाहे प्राइवेट, आपको उसका रेंट भी देना पड़ेगा। अगर टाइम बीतने के बाद भी सामान पड़ा हुआ है तो इंटरेस्ट और पेनाल्टी भी देनी पड़ेगी आपको। आएगा वेयर हाउसिंग, पूरा एक चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग। तो कहने का मतलब ये कि सामान आपने मंगाया लेकिन आप नहीं रिलीज करवाना चाहते सारा का सारा, लेकर जाओगे कहां, लेकर जाओगे कहां, सामान बहुत ज्यादा है ना, तो सामान लेकर जाएं कहां? तो हमने सोचा चलो वेयर हाउस में करवा देते हैं। वेयर हाउस में रखने का मतलब ये हुआ कि अभी भी वो सामान कस्टम बैरियर्स में है, अभी भी वो सामान कस्टम बैरियर्स में, और आपके पास पैसा इतना नहीं है कि सामान सारा का सारा निकाल करके ले जाओ। आप धीरे धीरे ड्यूटी पेमेंट करना, धीरे धीरे सामान निकालते जाना। तो जैसे जैसे आप सामान निकालते जाओगे धीरे धीरे वेयर हाउसिंग से, वो आपका इंपोर्ट कंप्लीट कंप्लीट माना जाएगा। लेकिन जब तक वो सामान वेयर हाउस में है तो इंपोर्ट चल रहा है, यानी इंपोर्ट खत्म नहीं हुआ। Is it clear? In case of goods cleared for warehousing, in case of the warehouse goods, यानी कि जहां पर मैंने स्टोर करके रखा है सामान, the custom barrier would be crossed when they are sought to be taken out from the custom and brought to the brought to the mass of goods in the country. जैसे ही वो सामान देश में यूज होने के लिए निकाला जाएगा, यानी कि बिल ऑफ एंट्री आप पेश करेंगे वेयर हाउस के पास, तो वहां पर आपका मान लिया जाएगा इंपोर्ट, जितने का करेंगे उतना इंपोर्ट कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? Export of goods is complete when the goods crosses the territorial water of India. जैसे ही सामान बाहर जा रहा है तो जैसे ही टेरिटोरियल वाटर को क्रॉस करेगा आपका मान लिया जाएगा एक्सपोर्ट हो गया, वो आपका टैक्सेबल इवेंट हो जाएगा। अदरवाइज वो इंडिया में ही है, अभी वो इंडिया में ही घूम रहा है। मुझे विदेश जाना है, मुझे अमेरिका जाना है, मैं यहां से एयरपोर्ट गया तो क्या मैं एयरपोर्ट गया तो विदेश चला गया? नहीं भैया, जब तक मैं अपनी जगह को छोड़ूं, इंडिया को छोड़ूं। अच्छा, तो इसका मतलब, इसका मतलब इंडिया का मतलब केवल जमीन जमीन नहीं होता, पानी भी होता है, हवा यानी स्पेस भी होता है। ऊपर का हिस्सा, जमीन के नीचे का हिस्सा और जमीन और जल, ये सारी चीजें इंडिया की ही कैटेगरी में आती हैं। अगर कोई पाकिस्तानी जहाज आकाश से उड़ करके जाएगा या अमेरिकन जहाज ऊपर से उड़ कर जाएगा और कहेगा हम आपके देश में थोड़ी उतर, अरे भैया ऊपर से कुछ पुक से छोड़ दोगे <laughs> कौन जिम्मेदार होगा? तो भैया ऊपर भी मेरा हिस्सा, जमीन के नीचे भी मेरा हिस्सा, और पानी का जो एरिया है वो भी मेरा हिस्सा।
वो इंडिया में ही शामिल होगा। अच्छा, अब क्लियर है। नेक्स्ट सेशन में अब मुझे लगता है कि आप लोगों को इंटरेस्ट आएगा, आ रहा होगा, क्योंकि इंडिया की डेफिनेशन आपको पता <laughs> चल गई and the definition of India was much confusing और उसको दूर किया गया इन केस लॉज ने, चाहे वो गार्डन सिल्क मिल्स हो, चाहे वो स्पिनिंग सिल्क, स्पिनिंग मिल्स हो। तो आपको ये दो किरण स्पिनिंग मिल्स, तो ये दो चीज़ें, दो केस लॉज और ये चार पेजेस आपको बिल्कुल दिमाग में सेट रखने हैं। नेक्स्ट सेशन में हम आपको तेरह, बाईस और तेईस, यानी no duty on pilfered goods, reduce duty on damaged goods और remission of duty on destroyed goods, ये तीन सेक्शंस नेक्स्ट सेशन में देखेंगे और को, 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 कोशिश करेंगे कि आपका फर्स्ट चैप्टर पूरी तरह से खत्म हो जाए, ताकि हम लोग उसके बाद टाइप्स ऑफ ड्यूटीज पर चलें। Thank you, thanks a lot.